और मेरे चटोरों कैसे हैं आप? मैंने मोमो की रेसिपी डाली थी कुछ हफ्ते पहले, तब आप सभी ने मतलब कमेंट में लाइन लगा दी थी, चटनी तो चाहिए मोमो के साथ। आज बनाते हैं चटनी मोमो के लिए, एक नहीं दो चटनी बनाएंगे। एक तो लाल वाली है जो हर जगह मिलती है और दूसरी वाली है तिल की चटनी, इसे येलो चटनी भी कहते हैं। बहुत कम जगह मिलती है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। शुरू करते हैं बनाना दोनों चटनियाँ।
सबसे पहले तो हम लोग बनाते तिल वाली चटनी। इसके बारे में बहुत जने नहीं जानते, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बहुत इजी भी है। तो पैन गरम करते हैं और उसमें डालते हैं हम लोग लगभग दो टेबलस्पून जितना तेल। मैं यहाँ पर रिफाइंड तेल यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहो तो तिल का तेल भी यूज़ कर सकते हो। और तेल जैसे जैसे ही गर्म हो रहा है वैसे हम लोग इसमें डाल देंगे एक प्याज और साथ ही में थोड़ा सा तिल भी। और तिल एक बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है इस रेसिपी का, आप स्किप मत कीजिएगा। साथ ही में मैं थोड़ा सा लहसुन भी डाल दूँगा। तो यहाँ पर मेरे पास है बारह तेरह लहसुन की कलियाँ जो मैंने छील ली थी। और साथ ही में हम लोग इसमें एक टमाटर भी डाल देंगे काटा हुआ, और थोड़ी सी लाल मिर्च भी। तो छः सात लाल मिर्च है और एक टमाटर है, एक प्याज है, बस इन्हीं को सबको पकाना है। और थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे हम लोग इसमें और इसे पकाएंगे अच्छी तरह। तीन चार मिनट लगेंगे, हाई हीट में पकाइएगा, अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। और आप थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हो अगर आप चाहो तो, बट वो बिल्कुल ऑप्शनल है, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है हल्दी डालना। मैंने तो भाई थोड़ी सी हल्दी डाल दी और हल्दी डालकर अच्छी तरह पकाऊंगा तीन चार मिनट तक, बिल्कुल ऑप्शनल है जैसे मैंने कहा। और है ना, आप धुआं देख सकते हो कैसे पैन से आ रहा है। और है ना, ये सब एक्सपेरिमेंट आप घर में मत कीजिएगा अगर आपको नहीं आता है उड़ाना, चम्मच से आराम से कर सकते हो। और है ना, आराम से पकाइए तीन चार मिनट तक। और जब टमाटर में थोड़े से ऐसे स्पॉट्स आने लग जाए, यानी थोड़ा सा टमाटर गलने लग जाए, बिल्कुल रेडी है ये। गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। जब ये ठंडा हो जाता है तो आप इसे एक मिक्सी के जार में डाल दीजिए और साथ में थोड़ा सा नींबू भी निचोड़ दीजिए उसके अंदर। ऑप्शनल है नींबू, लेकिन बहुत ही अच्छा खट्टा फ्लेवर आता है इस चटनी में। और साथ में थोड़ा सा पानी डालकर इसे एकदम स्मूथ पेस्ट में पीसेंगे हम लोग। और है ना, गर्म बिल्कुल भी ना पीसेगा, मिक्सी उड़ सकती है, जो भी है रिस्की रहता है बहुत। ठंडा होने के बाद इसे ऐसे पीसिए। मेरी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है और मज़ेदार दिख रही है। फटाफट सर्व करता हूँ इसको मैं बोल में। अब दूसरी वाली चटनी बना लेते हैं। ये चटनी तो भाई सभी ने खाई होगी, बहुत ही कॉमन लाल वाली चटनी है। एक मिक्सी का जार है, उसमें मैं डाल दूंगा सूखी लाल मिर्च। मैं ऐसे ही यूज़ कर रहा हूँ लाल मिर्च, आप इसे भिगो कर या फिर उबाल कर या फिर तल कर भी यूज़ कर सकते हो। वो सब करने से थोड़ी सी झाल कम हो जाती है। मैं ऐसे ही यूज़ कर रहा हूँ आज। पंद्रह बीस लाल मिर्च है, साथ ही में मैं इसमें दो तीन टमाटर डाल दूँगा। साइज़ के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो, छोटा बड़ा जो भी है। अब इसमें हम लोग डालेंगे लहसुन की कलियाँ। बीस पच्चीस लहसुन की कलियाँ डाली है मैंने, छोटी वाली है, बड़ी वाली हो तो दस बारह भी डाल सकते हो आप।
अब एक आपको सीक्रेट इंग्रेडिएंट दिखा रहा हूँ जो कि है टिमुर। इसे है ना सिचुआन पेपर कॉर्न भी कहते हैं, कुछ लोग इसे टेपल भी कहते हैं और है ना इजीली मिल जाता है साउथ इंडिया में, तो आप इसे ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हो। जो भी है ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहो ना डालिए। इसे डाल देंगे और साथ ही में हम लोग इसमें थोड़ा सा नमक और तेल भी डाल देंगे। तेल भी ऑप्शनल है डालना। और ये बिल्कुल तैयार है, थोड़ा सा पानी डालकर इसे फटाफट पीस लेंगे। थिकनेस जो है चटनी की वो भी आपकी मर्ज़ी है, कुछ लोग इसे थोड़ा मोटा रखते हैं, कुछ लोग पतला रखते हैं, कुछ लोग गाढ़ा रखते हैं, जो भी है आपकी मर्ज़ी है, जैसे रखना है रखिए। मेरी तो भाई दोनों चटनियाँ बनकर तैयार है, इसे भी मैं फटाफट सर्व कर देता हूँ। आप भी बनाइए दोनों चटनियाँ आपके घर पर और सर्व कीजिए मोमोज़ के साथ, दोनों कान से धुएँ निकल जाएंगे। मजाक कर रहा हूँ भाई, दोनों चटनियाँ बनाओ और मज़े करो। और हाँ, ingredients की बिल्कुल भी चिंता मत करना, नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैंने सारे ingredients लिख दिए हैं, तो सब वहाँ पे पढ़ लो और बनाओ आपके घर पर।
ये दोनों चटनियाँ तो बनकर तैयार है, आपके घर पर बनाइए और शेयर कीजिए मेरे साथ कैसी बनी। दो चटनियाँ तो दिखा दी, और वैरायटी भी देखनी है मोमो की चटनी की तो मुझे बताइए, ट्राई करता हूँ, आज नहीं तो कल बना ही दूंगा आप सभी के लिए। एक तो है हरी मिर्च वाली चटनी, वो मैंने अभी नहीं दिखाई, बाद में कभी दिखाऊंगा। ट्राई कीजिए, मेरे साथ शेयर कीजिए कैसी बनी। तब तक सब्सक्राइब बटन जरूर दबाना और बगल में जो घंटी आती है आजकल, वो घंटी को भी दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय, टेक केयर।